दूसरी तरफ बात करते हैं, अ, इंडिया का मैच भी देखा, बहुत बुरा हुआ इंडिया के साथ आज, 46 पे पूरी टीम आउट हो गई। अ, लेकिन हो सकता है इंडिया ने बैटिंग की, शायद वो ये समझ रहे होंगे कि वही चौथी इनिंग पे मुश्किल होगी न्यूजीलैंड को, हमारी बॉलिंग होगी, उनको मुश्किल हो जाएगी। लेकिन कल पूरा दिन बारिश होती रही, ठीक है, और आज भी थोड़ी देर के लिए मैच रुका, लेकिन उस बारिश की वजह से ऐसी सूरत हाल हुई कि बॉल तो जब तक अ, इंडिया का आखिरी विकेट नहीं गिर गया, बॉल तो ऐसा स्विंग हो रहा था, ऐसा सीम हो रहा था।
और 46 पे आउट करने के बाद फिर वैसा आगाज मिल नहीं सका कि जिसकी उम्मीद थी। अब तो वहाँ पे धूप वगैरह भी ठीक ठाक निकल आई है और अच्छा मतलब शाइनी वेदर है, सनशाइन नजर आ रही है। छत्तीस रन ऊपर भी हो गए, एक खिलाड़ी आउट हुआ न्यूजीलैंड का, और वो जो खिलाड़ी आउट भी हुआ है वो भी जाके रिव्यू में जाके लिया, सीधा प्लम आउट था आ, कुलदीप की गेंद पे, सीधा ही प्लम, साफ सुथरा उसमें। I don't know Paul Reiffel साहब को राइफल निकालनी पड़ेगी तब वो जाके उंगली खड़ी करेंगे, लेकिन वो खैर रिव्यू में जाके उंगली खड़ी करवा दी और विकेट एक हासिल किया है कुलदीप ने। थोड़ा नजदीकी मामले भी रहे कई, लेकिन विकेट आया नहीं। वो देखे ना, कैच निकलवाया बुमराह ने, इतनी अच्छी गेंद, KL Rahul I don't know what he was thinking, सीधा साधा सा कैच था और वो वो तो गेंद से जैसे डर रहा था कि पता नहीं आग का कोई गोला आ रहा है या कोई बंदूक की गोली आ रही है, और स्लिप में कैच गया है दोनों के बीच में, क्या राहुल की तरफ था ज्यादा कैच, मतलब he was just like sort of bit scared, पता नहीं क्या आ गया ये, तो वो तो समझ में नहीं आई कि भाई हुआ क्या, वो एकदम से ऐसी भी क्या कोई गेंद ही था वो, और उसमें क्या था। तो कैच कुछ अपॉर्चुनिटीज जो निकाली भी वो भी ग्रैब नहीं कर सके, वो भी ग्रैब नहीं की अपॉर्चुनिटीज जो निकली भी हैं, और आ, हालत अच्छी नहीं है इंडिया इस मैच में। अभी देखें 46 पे 10 आउट होने के बाद और अभी जो सूरत हाल चल रही है वो बिल्कुल भी सेटिस्फैक्ट्री तो नहीं है। आ, इतने रन्स में we were hoping, बल्कि काफ़ी दोस्त कह रहे थे कि जी इंडिया भी देखे कैसा कमाल करेगा, तो इतने रन्स पे कोई 3-4 विकेटें तो गिरनी चाहिए थी, लेकिन खैर ऐसा नहीं है। वहाँ पे काफ़ी चल रहा है मामला एट the moment तो one sided one way traffic ही चल रही है।
शर्मा ने उसके अगेंस्ट फैसला किया कि बैटिंग, तो एक तरीके से अपने आपने टीम को भी ट्रस्ट दिया। It was a brave decision, लेकिन जाहिर सी बात है वो डिसीजन जब ब्रेव अपने हक में नहीं जाएगा तो फिर फैंस इसको इजीली लेते नहीं है। अब आप इसको दो नजरिए से देख सकते हैं, क्या रोहित शर्मा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए या रोहित शर्मा ने अपने आप को भी चैलेंज किया, क्योंकि जाहिर सी बात है ओपन तो रोहित शर्मा ही नहीं करना आना है, करने आना है, और रोहित ने अपनी टीम को भी चैलेंज किया क्योंकि बैटिंग ऑर्डर भी आज शफल हुआ। So things are not looking very very good as far as team India is concerned. 31 for 4 and God knows कि ये किस तरह रिकवरी होगी, क्योंकि थोड़ी बहुत रिकवरी अब यहाँ लीड अप हो रही थी। 19, uh, क्या कहते हैं, लास्ट 10 ओवर में सिर्फ 19 रन आए और एक विकेट गिरी है, तो एकदम से जो पूरा मोमेंटम है वो इस वक्त न्यूजीलैंड के हक में, because Everything is not going in favour of India.
शुक्रिया अदा करें ब्लंडर का, एक नहीं एक सौ एक दफा। बहरहाल देखें, मैं अभी भी ये समझता हूँ, अगर कोई ये कहे ना कि जी रोहित शर्मा ने टॉस जीत के मरवा दिया टीम इंडिया को, मोहसिन साहब एक विराट कोहली का बॉल आप कह सकते हैं और एक जायसवाल का आप कैच कह सकते हैं कि बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कैच पकड़ा गया।
हम्म।
इसके
हेलो दोस्तों, मैं नुपेश आपका स्वागत करता हूं। भारत और न्यूजीलैंड के बीच टेस्ट मैच का आज दूसरा दिन और भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 46 रन पे ऑल डाउन हो गया। रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर गलत डिसीजन लिया है। आप जानते हो कि क्लाउडी वेदर में बॉलिंग करनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने बल्लेबाजी की। शायद उन्होंने सोचा होगा कि चौथी इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, इसलिए उन्होंने पहले बैटिंग ली, लेकिन ये जो उनका डिसीजन था रॉन्ग हो गया। भारत के 46 रन पे आउट होने पर तनवीर अहमद काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं, लेकिन बाकी पाक मीडिया एक प्रॉपर कमेंट कर रहे हैं। आइए देखते हैं इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।
गया। इसके अलावा अगर आप मुझे ये कहें ना कि जनाब क्या कहते हैं, बॉल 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 कुछ भी नहीं है। आप जब तीस ओवरों में भी बीस ओवरों में तीस रन बनाएंगे, टक टक सत्रह पे आउट हो जाता आपका चौथा। ये तो आपकी बड़ी गुड लक है। क्या वो देखिए सरफराज ने क्या शॉट मारा, कप्तान रोहित शर्मा ने क्या किया, जायसवाल का कैच अच्छा पड़ा है, कोहली के बॉल थोड़ा ऐसा था।
नहीं मोहसिन भाई, कई दफा ये सरवाइव भी कर गए। वो रोहित शर्मा पे जो अपील हुई थी, अगर अंपायर्स कॉल होती वो वहां पे आउट था।
नहीं, वो तो वो तो बहुत दफा बहुत दफा आउट दे देता, आउट था, ठीक है,
इसके अलावा बहुत सारी जगहों पे जो है वो
वो बात आपकी सही है, लेकिन देखिए बॉलर से ज्यादा बैट्समैन का अपना कसूर है जो आउट हुए हैं। रोहित शर्मा किसने कहा था यार बाहर निकल के आप चार्ज कर रहे हैं, बॉल घूम रहा है, आप छह ओवर बर्दाश्त कर गए हैं, दो तीन ओवर की और गेम थी, आप अच्छा भला बर्दाश्त कर रहे थे, आप गए विराट कोहली साहब अंडे पे गए, सरफराज साहब अंडे पे गए, ऋषभ पंत को एक नहीं कम से कम पांच छह चांस मिल चुके, एक तो सीधा कैच उठा, कोई ऊपर चढ़ा रहा है, कोई इधर चढ़ा रहा है, बहरहाल बच गया। जायसवाल का बड़ा शानदार एजाज पटेल और केएल राहुल का आप आया, आपने कहा ये नहीं बचता, मुझे नहीं लगता ये खड़ा होगा।
हाँ, उसको तो मैंने आपको देखते ही कह दिया,
लोगों ने बड़ा इस्तकबाल किया जी कर्नाटका में अपने खेलने आए।
लोकल बॉय था, बड़ा शोर वोर पड़ा जब वो आए।
भाईजान लोकल भाई तो था, लेकिन लात पे तो इट्स अ क्राइम। उन्होंने ट्रैप किया, इसको आउट किया, और जडेजा वो तो लग ही रहा था, अब गया तो अब गया, और वो भी छह आउट चौंतीस पे, यार क्या क्रिकेट हो रही है।
ये सात होते अगर ब्लंडर ब्लंडर ना करते तो। और ये इंडिया का जी सिक्स्थ लोएस्ट टोटल है at the fall of six wicket in test matches और सेकंड लोएस्ट है एट होम।
इससे पहले वो एक दफ़ा 1969 में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट ही 27 पर छः हुए थे। ये हमारे साथ कुछ स्टैट्स जो हैं वो दोस्तों ने शेयर किए हैं।
ये भाईजान बड़ी खुशकिस्मती है इनकी, मोहसिन एजाज साहब, बड़ी खुशकिस्मती है इनकी कि वो ऋषभ पंत वाला कैच छूट गया, नहीं तो ये इस वक्त मेरा नहीं ख्याल है ये 25 स्कोर भी होते, क्योंकि ऋषभ पंत ही है जो थोड़ा देखिए बहुत देखिए बहुत मुश्किल हो गया, ऋषभ पंत पे है सारी गेम।
अब पीछे क्या रह गया, पीछे क्या रह गया, अश्विन क्या कुछ करेगा?
अब तो इंडिया किसी तरीके से दिल में सोच रहा होगा हम डेढ़ सौ कर लें, कहाँ साढ़े तीन सौ, फिर तीन सौ, फिर ढाई सौ।
अच्छा, इस पे वो भी जल्दी आउट करेंगे वापस इंडिया की बॉलिंग जब आएगी तो, कि नहीं डिपेंड करेगा कि उस वक्त वेदर कैसा है, बादल है, स्कोर बोर्ड वाला फैक्टर तो है,
मोहसिन देखिए स्कोर बोर्ड का भी तो है ना, स्कोर बोर्ड भी तो है। देखिए स्कोर बोर्ड का जो है आप इसको किसी सूरत में रूल आउट नहीं कर सकते कि स्कोर बोर्ड जो है इसका अपना ही एक प्रेशर है।
है बिल्कुल है।
ये तो मानने वाली बात है कि स्कोर बोर्ड जो है वो अपना एक रंग ढंग दिखाएगा। मेरा देखिए मेरा इस वक्त जो इस वक्त इंडिया के हालात चल रहे हैं, सिर्फ एक ऋषभ पंत है जो out of the box game खेल सकते हैं।
इस वक्त रन रेट है जी 1.42, ये 24 ओवरों में एक बॉल कम, 24 ओवर्स में 34 रन्स बने हैं। और यहाँ पे जब विकटें गिरती हैं, जब थोड़ा सा टेस्टिंग कंडीशंस आती हैं, तो फिर मोहसिन भाई वो जो तेज़ क्रिकेट को वो हमने कल इंग्लैंड का भी देखा, उन्हें भी फुल स्टॉप लगा और यहाँ पर भी फुल स्टॉप लग गया है। लेकिन विकेट पे आप देख रहे हैं कि फुट मार्क्स ऑलरेडी ये बेंगलोर में बनना शुरू हो गए हैं।
मोहसिन साहब स्कोर तो चाहिए ना, फुट फुट मार्क्स पैंतीस पे तो कुछ भी नहीं करेंगे ना मोहसिन साहब।
नहीं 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 नहीं, मैं ये बात कर रहा हूँ कि
वो तो मैंने आपकी बात में समझ गया हूं, लेकिन अब जो लोग अभी मैं देख रहा हूं कि लोग जी ओ जी रोहित शर्मा ने ये कहा, अबे रोहित शर्मा क्या करे, वो चौथी इनिंग भी तो देख रहा होगा ना।
इंडिया का जो रन रेट था इस मैच में वो 1.46 था। बत्तीसवें ओवर में 46 रन पर पूरी टीम आउट हो गई है और ये इस वक्त जो है वो बेंगलुरु से ताज़ा तरीन सूरत हाल है। और अब देखते हैं कि इंडिया इन कंडीशन से कितना फ़ायदा उठा सकता है। एक नया चमकता बॉल, हार्ड बॉल एसजी का मोटे सीम वाला आपके पास है, कंडीशंस अभी भी ठीक हैं।
कंडीशन वो बात आप वाली है मोहसिन साहब। अब आप देखें इन्होंने हेनरी को एक दो ओवर का गैप दिया कि चल तू अपनी बैटरियां चार्ज करके वापस आ जा, वो मुसलसल लगा रहा। कंडीशंस टफ थे, आपने खुद भी टफ है, 130, 136, 129, 132,
मौसम में ये लो स्कोर्स और इंडिया का कोई लव अफेयर है आपस में, बहुत दफ़ा लो स्कोर इनका है।
ये कंडीशंस को देख के इनको पता नहीं क्या हो जाता है। मैं इससे बड़ा परेशान होता हूँ कि एक टॉप की टीम है, देखें आप ऑस्ट्रेलिया को देखें, ऑस्ट्रेलिया क्यों फिर ये कहते हैं ना क्या वजह है, 49 था ना उनका, 49 था।
आरसीबी का रिकॉर्ड लोग कह रहे हैं टूट गया है। हाँ वो कह रहे हैं रिकॉर्ड ब्रोकन, रोशी साहब कह रहे हैं।